हाँ तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है आकाश शर्मा, स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे YouTube channel sharma ji classes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं इतिहास से संबंधित महत्वपूर्ण कंटेंट, जो कि आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले जल्दी से वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए तो जल्दी से चैनल को subscribe कर लीजिए, साथ ही में bell icon को प्रेस कर दीजिए जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे। साथ ही अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन होना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर ज्वाइन लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। तो बिना देर किए दोस्तों चलेंगे सीधा वीडियो की तरफ, देखेंगे आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण कंटेंट। आज का आपका पहला महत्वपूर्ण कंटेंट है दोस्तों कि भीमबेटका के रॉक शेल्टर्स किसकी तलहटी में स्थित है। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों, विंध्य रेंज की, यानी कि भीमबेटका के जो रॉक शेल्टर्स हैं वो किसकी तलहटी में स्थित है, विंध्य रेंज की तलहटी में स्थित है। ठीक है, चलेंगे दोस्तों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न बनता है आपका कि मध्य प्रदेश में रिक्तिस्थान की गुफाएं एवं पूर्व ऐतिहासिक गुफा चित्रों तथा भित्ति चित्रों का बेहतरीन उदाहरण है। कौन सी गुफा है दोस्तों? इसका आंसर हो जाएगा आपका भीमबेटका की गुफा, यानी कि जो भीमबेटका की गुफाएं हैं वह पूर्व ऐतिहासिक गुफा चित्रों तथा भित्ति चित्रों का बेहतरीन उदाहरण है। दोस्तों जो भीमबेटका की गुफा ये कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में। कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में स्थित है। ठीक है, बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न है आपका कि भीमबेटका रिक्त स्थान के लिए प्रसिद्ध है। भीमबेटका काय के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? गुफाओं के लिए भी प्रसिद्ध है और शैल चित्र के लिए भी प्रसिद्ध है। तो ये कंटेंट आपको गुफाओं के बारे में याद रखना है कि जो मध्य प्रदेश में स्थित भीमबेटका की गुफाएं जो कि रायसेन जिले में है वो काय के लिए प्रसिद्ध है? गुफा और शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे दोस्तों। किस हड़प्पा कालीन स्थल के भवन निर्माण के लिए कच्ची ईंटों का प्रयोग बहुतायत में किया गया था? इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका? कालीबंगा, यानी कि हड़प्पा कालीन स्थल के भवन निर्माण के लिए जिसमें कच्ची ईंटों का प्रयोग किया गया था, किसमें किया गया था? कालीबंगा में। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे दोस्तों। किस नवपाषाणिक स्थल से गर्त निवास के प्रमाण मिलते हैं? किससे मिलते हैं दोस्तों गर्त निवास के प्रमाण? बुर्ज होम से। ठीक है, क्या हो जाएगा आपका इसका आंसर? बुर्ज होम से। ठीक है, बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है आपका कि पुरातात्विक अवशेष के रूप में काले रंग की चूड़ियां, अग्निकुंड, हल से जुते खेत, युगल समाधान में से कौन से तत्व कालीबंगा में से नहीं पाए गए हैं? तो जो आपको ये ऑप्शन दिए गए हैं कि काले रंग की चूड़ियां, अग्निकुंड, हल से जुते खेत और युगल समाधान, इनमें से जो कौन सा तत्व ऐसा है दोस्तों जो कालीबंगा से नहीं पाया गया है? तो इनमें से जो युगल समाधान है दोस्तों ये कालीबंगा से नहीं पाया गया। बाकी के जो तीनों ऑप्शन दिए गए हैं ये प्रमाण कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से ही मिले हैं। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलेंगे।
अगला प्रश्न है आपका, लोथल, दैमाबाद, सुरकोटदा और धोलावीरा, इनमें से कौन सा हड़प्पा कालीन स्थल गुजरात में स्थित नहीं था? इनमें से आपको बताना है कि ऐसा कौन सा स्थल है जो हड़प्पा कालीन सभ्यता का स्थल गुजरात में नहीं था। तो इसमें से जो आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा दोस्तों? दैमाबाद। दैमाबाद जो है वो गुजरात में स्थल स्थित नहीं है, ठीक है। बाकी के जो स्थल है आपके लोथल, सुरकोटदा और धोलावीरा, ये सभी कहाँ पर है दोस्तों? गुजरात में स्थित है, ठीक है। अगले प्रश्न पर चलेंगे। अगला प्रश्न है आपका कि लंगनाज, गणेश्वर, बागोर, आदमगढ़, इनमें से कौन सा स्थल मध्य पाषाणकालीन नहीं है? तो इसका जो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? गणेश्वर। इनमें से जो गणेश्वर है ये मध्य पाषाणकालीन नहीं है, ठीक। अगला प्रश्न देखेंगे, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों अगला आपका कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा प्राचीन शहर अपने बंदरगाह के लिए प्रसिद्ध था? कौन सा शहर था दोस्तों वो? लोथल, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता का एक शहर है, प्राचीन शहर बोलते हैं इसको। ये काय के लिए प्रसिद्ध था दोस्तों? बंदरगाह के लिए प्रसिद्ध था, ठीक है। अगले प्रश्न पर चलेंगे। अगला प्रश्न है आपका कि लोथल नगर किस नदी के उपनदी के किनारे पर बसा था? ठीक है, लोथल नगर किस नदी के उपनदी के किनारे पर बसा था? तो दोस्तों जो आपका लोथल नगर है ये किस नदी पर बसा हुआ है? साबरमती नदी के किनारे बसा हुआ था, ठीक। आगे चलते हैं, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण कंटेंट है आपका अगला कि हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा? लोहा। जी हाँ दोस्तों, हड़प्पा कालीन स्थलों में अभी तक लोहा धातु की प्राप्ति नहीं हुई है, ठीक है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। प्रश्न है आपका अगला कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा एक स्थान रावी नदी के किनारे पर स्थित था? इसका क्या आंसर हो जाएगा दोस्तों आपका? हड़प्पा। यानी कि जो आपका सिंधु घाटी सभ्यता का हड़प्पा एक ऐसा स्थान है जो रावी नदी के किनारे पर स्थित था, ठीक है। अगले प्रश्न पर चलेंगे। अगला प्रश्न है आपका, सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि है या थी? कौन सी लिपि थी दोस्तों ये आपको बताना है, तो आपको पता होना चाहिए कि यह अभी भी अपठित है, ठीक है। इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है कि सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि थी वो कौन सी थी, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, लघु पाषाण क्या होते हैं? ठीक है, क्या होते हैं दोस्तों लघु पाषाण? इनको बोलते हैं पत्थर के औजार। लघु पाषाण काय को बोलते हैं दोस्तों? पत्थर के औजारों को बोलते हैं। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, साथ ही में चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पर।
प्रश्न है आपका अगला कि हड़प्पा कालीन स्थल रोपड़ किस नदी के किनारे स्थित है? जो हड़प्पा कालीन स्थल एक रोपड़ जगह दोस्तों, वो किस नदी के किनारे पर स्थित है? ये है सतलज नदी के किनारे पर, ठीक है। देखते हैं दोस्तों अगला कंटेंट कि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो तथा लोथल में सिंधु सभ्यता का कौन सा स्थान भारत में स्थित है? ठीक है, क्या बताना है कि हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और लोथल, इनमें से तीनों सिंधु सभ्यता के हैं दोस्तों। इनमें से आपको बताना है कि कौन सा स्थान ऐसा है जो कि वर्तमान में भारत में स्थित है। इसका जो आपका आंसर हो जाएगा क्या हो जाएगा? लोथल। जी हाँ, लोथल ऐसा ऐसी जगह है जो कि अभी भारत में स्थित है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, अगला प्रश्न है आपका, कौन सी एक विशेषता सिंधु घाटी सभ्यता के प्रमुख शहरों की एक सामान्य विशेषता नहीं थी? ठीक है, तो सिंचाई की नहरें, ये विशेषता सिंधु घाटी सभ्यता की नहीं थी। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं, हड़प्पा सभ्यता के लोग थे, कैसे थे दोस्तों? हड़प्पा सभ्यता के लोग जो थे वो कैसे थे? शहरी थे। ठीक है, अगले प्रश्न पर चलेंगे। सिंधु घाटी सभ्यता में धोलावीरा स्थल भारत के किस राज्य में स्थित है? जी हाँ दोस्तों, अभी थोड़ी देर पहले इस प्रश्न के बारे में हमने चर्चा करी थी, तीन ऑप्शन आपको दिए थे, उनमें से आपसे पूछा था कि कौन सा गुजरात में स्थित नहीं है। उसमें एक ही आपको ऑप्शन दिया था धोलावीरा स्थल। तो आपको पता होना चाहिए कि सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल है धोलावीरा, ये भारत के किस राज्य में स्थित है दोस्तों? गुजरात में। कहाँ पर? जिसे बोला जाता है कच्छ का रण। क्या बोला जाता है? कच्छ का रण। ठीक, अगला प्रश्न देखते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के स्थानों धोलावीरा, मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो तथा हड़प्पा में से किसे सिंध का मरुस्थल के रूप में जाना जाता है? किसे जाना जाता है दोस्तों? मोहनजोदड़ो को। किस नाम से जाना जाता है? सिंध का मरुस्थल के नाम से। बहुत महत्वपूर्ण कंटेंट है दोस्तों, आपको इसे जरूर याद रखना है। ठीक, अगला प्रश्न देखेंगे आपका, सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा एक स्थान लूनी नदी के किनारे पर स्थित था? कौन सा स्थान दोस्तों? अभी जिसके बारे में हमने चर्चा करी थी धोलावीरा, जो कि कहाँ पर स्थित है? ये गुजरात राज्य में स्थित है। ये कौन सी नदी के किनारे पर बसा हुआ है दोस्तों? लूनी नदी के किनारे। प्रश्न था आपका कि सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा एक स्थान लूनी नदी के किनारे पर स्थित था, तो क्या हो जाएगा इसका आंसर आपका? धोलावीरा। चलेंगे दोस्तों अगले प्रश्न पर। युगल शवाधान, फारस की मुहरें, बंदरगाह एवं उत्तम किस्म के जौ, इनमें से कौन सा तत्व पुरातात्विक अवशेष के रूप में लोथल से नहीं पाए गए हैं? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? उत्तम किस्म के जौ, जो कि पुरातात्विक अवशेष के रूप में लोथल से नहीं पाए गए हैं। जी अब बाकी के जो तत्व हैं युगल शवाधान, फारस की मुहरें और बंदरगाह, ये सब पुरातात्विक अवशेष के रूप में लोथल से पाए गए हैं। ठीक है, चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न पर। प्रश्न है आपका अगला, चिरांद, मेहरगढ़, बुर्ज होम तथा दैमाबाद में से कौन सा स्थल नवपाषाण युग का प्राचीनतम प्रमाण प्रस्तुत करता है? तो इसका आपका आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? मेहरगढ़। जी हाँ, क्या हो जाएगा इसका आंसर? मेहरगढ़, जो कि नवपाषाण युग का प्राचीनतम प्रमाण प्रस्तुत करता है। ठीक, चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है आपका कि मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? जी हाँ दोस्तों, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ी जो इमारत है वो कौन सी है? क्या नाम है उसका? ग्रेट ग्रैनरी। ठीक है, कौन सी है दोस्तों? ग्रेट ग्रैनरी। कौन सा है दोस्तों मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ी इमारत है? ये आपको याद रखना है। ठीक है, अगला प्रश्न चलते हैं। सिंधु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? किसकी पूजा करते थे दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के लोग? पशुपति की। ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है आपका, पुरालेख शास्त्र किसका अध्ययन है? पुरालेख शास्त्र जो है दोस्तों किसका अध्ययन है? ये शिलालेख का अध्ययन है। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों कि ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत आता है? दोस्तों जो ऐतिहासिक लेख होते हैं इनका जो संरक्षण जिस विज्ञान के द्वारा किया जाता है वो कौन सी शाखा के अंतर्गत आता है? उसको बोलते हैं म्यूजियोलॉजी। क्या बोलते हैं दोस्तों? म्यूजियोलॉजी। ऐतिहासिक लेखों का संरक्षण करने वाली विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? म्यूजियोलॉजी। तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। ये थे हमारे इतिहास के ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जहां से अक्सर आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं। तो, तो दोस्तों आज के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और आप चाहते हैं कि हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही महत्वपूर्ण कंटेंट लाते रहें तो चैनल को subscribe जरूर करें। साथ ही में bell icon को प्रेस कर दें जिससे आपको हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहे। और साथ ही अगर आप दोस्तों हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड होना चाहते हैं तो डिस्प्ले पर नंबर दिया गया है, आप इस नंबर पर ज्वाइन लिखकर मैसेज सेंड कर सकते हैं, आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से ऐड कर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री महाकाल।